नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रिप्टो न्यूस के बारे में जो की ये हफते में हमें सुनने को मिली है और ये सेग्मेंट हमने हमारे चैनल पे अभी शुरू किया है जिसका नाम रहेगा वीकली क्रिप्टो रांड़ा इस सेग्मेंट में हम बात करेंगे पूरे वीक में जो भी क्रिप्टो या एनेफ्टी या मेटावर्स के अंदर न्यूस हमें सुनने को मिले हैं सो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह आफ्ते में हमें काफी सारे न्यूस सुनने को मिले थे जो कि रिलेटेड थे एनेफ्टी क्रिप्टो या मेटावर्स है सो उन सबके हम बात करेंगे एक एक करके गूची ने मेटावर्स जो कि एस सैंडबॉक्स के उपर अपना एक शॉप ओपन किया है सो गाइस सैंडबॉक्स एक वर्चौल मेटावर्स है जो कि बेस्ट है इतरियम ब्लोक्चेन के उपर जिसके अंदर प्लेयर्स अपना वर्चौल एक्सपिरियेंस ले सकते हैं और बिल्ड कर सकते हैं या मॉनिटाइस कर सकते हैं सो गाइस गुची ने सिलेक्टेव मेटावर्स फैशन आटम्स डिजाइन किया है जो कि प्लेयर्स को सैंडबॉक्स के उपर अविलेबल रहेंगे बाई या सेल करने के लिए सो गाइस अब बात करते हैं हमारे दूसरे निउस की मेकडावनल्स ने ट्रेडमाक फाइल किया है मैक मेटावर्स के नाम से आइकॉनिक अमेरिकन रेस्टॉरेंट चेन मेकडावनल्स वर्चॉल स्पीस में एंडर करने वाला है विट इट्स ट्रेडमाक रजिस्ट्रेशन मतलब इन simple words McDonald's plan कर रहा है कि वो Metaverse में अपना एक virtual restaurant खुलने वाले है So guys, अब बात करते हैं हमारे third news की Russian newspaper ने tweet किया है कि government and bank of Russia इन दोनों ने मिलके agreement बनाया है crypto regulation के उपर और हम ये expect कर सकते हैं कि 18th feb तक एक draft law बनाया जाएगा जिसके अंदर crypto को analog of currencies define किया जाएगा So guys, Russia crypto को as a currency accept कर रहा है ये काफी बड़ी बात है So guys, अगर आपने अब तक crypto में invest करना start नहीं किया है और अगर आप करना चाहते हैं तो मैं एक app recommend करना चाहूंगा जिसका नाम है CoinDCX ये app काफी easy है और simple है handle करने के लिए इसके अंदर more than 100 cryptocurrencies available है trade करने के लिए इसके अंदर crypto transactions करना काफी easy है और इसके अंदर withdrawals भी काफी आसानी से हो जाते है So guys, आप CoinDCX app install कर सकते हैं मैं उसके link description box में provide कर दूँगा और अगर आपको crypto app blockchain के बारे में जानने में interest है So इनका एक platform है DCX Learn उसको भी आप check out कर सकते हैं उसके अंदर काफी अच्छे courses है free में सीखने के लिए उसके भी link description box में present है अब बात करते हैं हमारे fourth news की Manchester United के former football stars Gary Neville और Paul Schools दोनों साथ में मिलके sports focused decentralized autonomous organization बनाने वाले हैं और उनकी help करने वाले हैं Singapore के 2 billion years और इन former football stars को 1992 के legends भी कहा जाता हैं अब बात करते हैं हमारे fifth news की Nintendo एक काफी famous company है उनके Q&A session में question पूछा गया था NFTs और Metaverse के उपर So Nintendo ने कहा था कि वो lots of potential देखता है NFTs and Metaverse platform में और वो interested है इसमें आने के लिए अब बात करते हैं हमारे sixth news की World's one of the biggest football team Manchester United उन्होंने ये announce किया है कि Tezos उनका sponsor रहने वाला है for multi-year training kit and according to the official announcement Manchester United उनके promotional material भी film करने वाला है So guys Manchester United काफी excited है इस web 3 के world में आने के लिए अब बात करते हैं हमारे seventh news की wildlife streaming servers wild earth NFTs बनाने वाले है animals के उपर उनका ये कहना है कि वो पैसे को increase करना चाहते है animal conservation के लिए और उनके NFTs की value अभी लगबग $200 के आसपास चल रही है और उनका कहना ये भी है कि NFTs से मिले हुए पैसो से directly 40% पैसे use के जाएंगे animal conservation के लिए So guys ये थे मेरे इसाब से top crypto, NFT and metaverse news जो कि ये हफते में हमें सुनने को मिले थे अगर आप crypto में invest करना चाहते हो तो CoinD6 app के link मैंने description में दी है उसके उपर click करके CoinD6 app install कर सकते हैं So guys thank you for watching this video अगर आपको ये video पसंद आयो तो please like कर दीजे अगर आप हमारे channel पे नाए हो तो subscribe कर दीजे और अगर आपको कुछ doubt है तो आप comment section में पूछ सकते हैं मैं आपको reply जरूर दूँगा Thank you for watching this video and meet you in the next one